हेलो गाइस, मैं हूं सर्वेश और आप देख रहे हैं न्यूज़ टिप। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे, अगर आप अपने कॉमन सर्विस सेंटर पर CSC Aadhaar UCL centre खोलना चाहते हो, यानी आप अपने कॉमन सर्विस सेंटर पर आधार अपडेट करने का काम करना चाहते हो, तो आपके लिए बहुत अच्छी खबर है। सीएससी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट करके बताया गया है कि अगर आप आवेदन करना चाहते हो तो आप अपने सारे डॉक्यूमेंट अपने स्टेट टीम को प्रोवाइड कर सकते हैं, जिससे आपका क्रेडेंशियल बनाया जा सकता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये सीएससी का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है। बताया गया है, did you know bank BC is mandatory for delivering UCL service in case you want to start UCL service at your centre, submit the necessary document to your state team today. आज ही आप अपने स्टेट टीम को अपना डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कर दीजिए, जिससे आपका क्रेडेंशियल बनाया जा सके। अगर आपके पास बैंक बीसी है तो, क्योंकि बैंक बीसी का रिक्वायरमेंट होता है, अगर आपके सेंटर पर बैंक बीसी नहीं है सीएससी के जरिए तो आप UCL के लिए डायरेक्टली अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पे बताया गया है कि भाई अगर आपके पास सीएससी के थ्रू किसी भी बैंक का बैंकिंग करस्पॉन्डेंट सेंटर चल रहा है तो आप अपने और भी जो डॉक्यूमेंट है, जैसे एनएसईआईटी के सर्टिफिकेट, बैंक बीसी का सर्टिफिकेट, ये सब कुछ और साथ में जो कंसेंट फॉर्म होता है, ये सब कुछ अपने स्टेट टीम को प्रोवाइड कर दीजिए, जिससे वहां से स्टेट टीम यूआईडीएआई को आपका फॉर्म भेज दें और आपका क्रेडेंशियल बना दिया जाए और आप UCL सेंटर पर काम कर सके। इसमें भी साफ बताया गया है, do you know that it is mandatory to have a bank BC to deliver UCL service. भाई एकदम यहाँ पे साफ शब्दों में बताया गया है। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कई बार हमारे इसी चैनल पर और पूछते हैं, सर मेरे पास बैंक बीसी नहीं है, क्या हम UCL का सर्विस दे सकते हैं? तो साफ जवाब यहाँ पे दिया जा रहा है आपको ऑफिशियल ट्विटर हैंडल के द्वारा कि आप ये नहीं कर सकते हैं। बीसी यानी बैंकिंग करस्पॉन्डेंट पॉइंट होना जरूरी है। You can start UCL service at your centre by submitting necessary document to your state team. आप अपने स्टेट टीम को अपना सारा डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे। इन डॉक्यूमेंट में क्या-क्या चीजें होनी चाहिए आपके पास, आपका कंसेंट फॉर्म, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, साथ में एनएसईआईटी का सर्टिफिकेट। एनएसईआईटी सर्टिफिकेट का मतलब है अगर आप आधार ऑपरेटर बनना चाहते हैं, UCL सेंटर खोलना चाहते हैं, तो इसके लिए एक परीक्षा लिया जाता है यूआईडीएआई के टेस्टिंग सेंटर अथॉरिटी के द्वारा। वहां से आपको एनएसईआईटी का सर्टिफिकेट मिल जाएगा और वो सर्टिफिकेट, बैंक बीसी का certificate, Aadhaar card, PAN card, consent form, ये सारा कुछ ले जा करके आपको अपने स्टेट टीम को दे देना है, सबमिट कर देना है क्रेडेंशियल फाइल के लिए। फिर आपका क्रेडेंशियल बन जाएगा। कुछ दिन में आपकी मशीन रजिस्टर कर दी जाएगी। उसके बाद आप अपने कॉमन सर्विस सेंटर पर UCL जैसी सर्विस स्टार्ट कर पाएंगे। तो आशा करता हूं आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलूंगा किसी और इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।